दोस्तों IPL 2023 स्टार्ट होने से पहले ऋषभ पंत का एक्सीडेंट हुआ, जिससे IPL 2023 से बाहर हो चुके हैं। तो ऐसे में ऋषभ पंत की जगह कौन सा इंडियन विकेट कीपर रहने वाला है जो दिल्ली कैपिटल के लिए IPL 2023 में विकेट कीपिंग करेगा? तो वहीं किस प्लेयर को दिल्ली कैपिटल IPL 2023 में कप्तान बनाएगी, मैं इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं। तो दोस्तों वीडियो रहने वाली है काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट, वीडियो में अंत तक बने रहना। और अगर आप इस चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा देना। वैसे दोस्तों आईपीएल से जुड़ी हर छोटी बड़ी नई अपडेट सबसे पहले पाने के लिए आप हमारा Telegram चैनल ज्वाइन कर सकते हैं, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। तो आइए चलो वीडियो स्टार्ट करते हैं।
तो
ऋषभ पंत का एक्सीडेंट हुआ जिससे उनको काफी ज्यादा चोट आई और अब डॉक्टरों का कहना है ऋषभ पंत को ठीक होने में कम से कम पांच से छह महीने लग सकते हैं। तो ऐसे में IPL 2023 ऋषभ पंत नहीं खेल पाएंगे। तो ऋषभ पंत की जगह दिल्ली कैपिटल के लिए IPL 2023 में जो विकेट कीपिंग करते हुए नजर आने वाले एक बहुत ही बड़ा नाम सामने आया है सरफराज खान का। सरफराज खान आईपीएल में कई टीमों के लिए खेल चुके हैं और डोमेस्टिक क्रिकेट में काफी ज्यादा बेहतरीन इनका प्रदर्शन भी रहा है। तो IPL 2023 में दिल्ली कैपिटल की विकेट कीपिंग सरफराज खान कर सकते हैं। वैसे सरफराज खान एक बेहतरीन विकेट कीपर बल्लेबाज भी हैं और IPL 2022 में ऋषभ पंत और सरफराज खान की जोड़ी भी हमको देखने को मिली थी, बल्कि एक से दो मैचों में ओपनिंग भी किए थे। तो हमको IPL 2023 में विकेट कीपिंग के साथ साथ तीन या फिर चार नंबर पर बैटिंग करते हुए सरफराज खान दिखाई दे सकते। और अब बात करते हैं कप्तान की, तो IPL 2023 में दिल्ली कैपिटल के कप्तान डेविड वार्नर बन सकते हैं। डेविड वार्नर में वो क्षमता और काबिलियत है कप्तानी करने का। IPL 2016 का जो खिताब था डेविड वार्नर की ही कप्तानी में सनराइजर्स हैदराबाद ने जीता था। तो दिल्ली कैपिटल डेविड वार्नर को IPL 2023 में अपना कप्तान बना सकती है। वैसे कई सारी रिपोर्ट में भी क्लेम किया गया कि दिल्ली कैपिटल डेविड वार्नर को कप्तान बनाएगी। वैसे आपको क्या लगता है, क्या डेविड वार्नर को कप्तान बनाना चाहिए या फिर अक्षर पटेल, मनीष पांडे या फिर रोवमैन पॉवेल में से किसी और प्लेयर को? आप हमें comment करके जरूर बताएं। आपको क्या लगता है, क्या दिल्ली कैपिटल IPL 2023 के प्लेऑफ में जगह पक्की कर पाएगी? वहीं सरफराज खान एक बेहतरीन विकेट कीपर के रूप में अच्छा प्रदर्शन कर पाएंगे या नहीं, आप हमें comment करके बता सकते हैं। तो दोस्तों इस वीडियो में बस इतना ही। अगर आप वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा देना। Thank you so much guys for watching this video.